Hello guys, my name is Anand aka Deva. Welcome to DevaTalks episode 8, जहां पे हम लोग बहुत सारी मूवीज और सीरीज के रिलेटेड अपडेट्स के ऊपर बात करते हैं। वैसे इस बार भी बहुत बड़ी बड़ी अपडेट्स आई है। फॉर एग्जांपल, केविन फाइगी ने यह कंफर्म कर दिया है कि आरडीजे का IRONMAN क्या एमसीयू में आगे चल के रिटर्न करेगा या फिर नहीं। केविन फाइगी ने एक्चुअली में क्या कहा उसके ऊपर मैं डिटेल में आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना। और हाँ, मेरा एक रिएक्शन चैनल भी है जहाँ पे मैं रिएक्शन वीडियोस बनाता हूँ। अगर आप लोगों ने उस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो वहां पे भी जाके सब्सक्राइब कर लेना। सो स्टार्ट करते हैं उसी न्यूज से जो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताई है, यानी कि आरडीजे के रिटर्न को लेके केविन फाइगी ने आखिर क्या कहा। सो केविन फाइगी ने सबसे पहले तो ये कहा कि एवेंजर्स एंड गेम में टोनी स्टार्क की जो डेथ हुई है उसके लिए उन्होंने बहुत मेहनत की है, यानी उस मोमेंट को क्रिएट करने के लिए केविन फाइगी की तरफ से या फिर मेकर्स की तरफ से बहुत मेहनत की गई है। सो केविन फाइगी ने कहा है कि वो उस मोमेंट को यानी कि टोनी स्टार्क की डेथ को वैसे ही रखना चाहते हैं और उस मोमेंट को वो फिर से कभी भी नहीं छूना चाहते, क्योंकि उस मोमेंट तक पहुंचने के लिए सबने बहुत सारी मेहनत की है और केविन फाइगी बिल्कुल भी नहीं चाहते कि बहुत सी मूवीज करती है ना किसी कैरेक्टर को मैजिकली जिंदा कर देती है, वैसा वो टोनी स्टार्क के स्लैश IRONMAN के कैरेक्टर के साथ नहीं करना चाहते। सो हाँ, केविन फाइगी ने खुद ही कंफर्म कर दिया है कि हम सबका फेवरेट आरडीजे का IRONMAN स्लैश टोनी स्टार्क अभी हमें एमसीयू में कभी भी नजर नहीं आएगा। अब देखो, हो सकता है कि IRONMAN को मल्टीवर्स के जरिए लाया जाए, लेकिन वो अपना ओरिजिनल IRONMAN नहीं होगा, राइट? I know बहुत से फैंस ये सुन के डिसअपॉइंट हुए होंगे, लेकिन क्या कर सकते हैं। खैर, अभी marvel की बात चल ही रही है तो मैं deadpool 3 के बारे में भी आप लोगों को बता देता हूँ कि deadpool 3 के कुछ Set Photos लीक हुए हैं जिसमें हम क्लियरली वुल्वरिन के विलन sabretooth को देख सकते हैं, जिसके साथ I guess Wolverine और deadpool दोनों मिलकर फाइट करने वाले हैं। क्योंकि एक सेट फोटो में वुल्वरिन तो उसके साथ फाइट कर ही रहा है, लेकिन दूसरे सेट फोटो में deadpool उसका सिर अपने हाथ में लेके घूम रहा है। मतलब इन Set Photos से ये तो चीज कंफर्म हो गई कि sabretooth का कैरेक्टर deadpool 3 में आएगा और मर भी जाएगा। इसके अलावा बहुत टाइम से marvel का जो नोवा का कैरेक्टर है उसके रिलेटेड रूमर्स चल रही थी कि उस कैरेक्टर को लेके कोई ना कोई सीरीज या फिर मूवीज आएगी जरूर, लेकिन उसके रिलेटेड कोई भी न्यूज नहीं आई थी या फिर कोई कंफर्मेशन भी नहीं हुई थी। लेकिन अभी गीक टायरेंट की तरफ से ये कहा गया है कि डिज्नी के एक इनसाइडर ने ये कंफर्म किया है कि नोवा की मूवी ऑफिशियली डेवलपमेंट में है, यानी नोवा की फिल्म के ऊपर काम चल रहा है। सो हाँ, अगर ये न्यूज सच है तो हमें जल्द ही marvel स्टूडियोज की तरफ से या फिर डिज्नी की तरफ से इसकी कोई ना कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन मिल ही जाएगी। वेल, इसके बाद कहा जा रहा है कि डेफने कीन, जिन्होंने लोगन इस फिल्म में एक्स ट्वेंटी थ्री का कैरेक्टर प्ले किया था, यानी कि लोगन की बेटी का कैरेक्टर प्ले किया था, वो भी अब deadpool 3 में हमें नजर आएंगी। वैसे इसके रिलेटेड इससे पहले भी रूमर चल रही थी कि ये एक्ट्रेस हमें deadpool 3 में नजर आएगी, लेकिन अभी एक इनसाइडर ने ये चीज कंफर्म की है कि डेफनी कीन ने फिर से एक्स ट्वेंटी थ्री के कैरेक्टर को प्ले करने के लिए डील तक साइन कर ली है। सो हाँ, रूमर्स का और इनसाइडर का तो यही कहना है कि डेफनी कीन हमें एक्स ट्वेंटी थ्री के कैरेक्टर में deadpool 3 में फिर से नजर आएंगी। खैर, इसके बाद एमसीयू की जो अपकमिंग स्पाइडरमैन 4 ये फिल्म आने वाली है उसके रिलेटेड एक बहुत बड़ी न्यूज आई है। कहा जा रहा है कि एमसीयू की जो इससे पहले 3 स्पाइडरमैन की फिल्में आई थी उनके जो डायरेक्टर थे यानी कि जॉन वॉट्स, वो अभी स्पाइडरमैन 4 से एग्जिट करना चाहते हैं। वेल, इस न्यूज को जॉन वॉट्स ने ऑफिशियली कंफर्म तो नहीं किया है, लेकिन एक इनसाइडर का कहना है कि जॉन वॉट्स स्पाइडरमैन 4 से एग्जिट करना चाहते हैं। एंड गेस what, उसी इंसाइडर का ये भी कहना है कि नेटफ्लिक्स की जो डेयरडेविल की सीरीज आई थी, अब उसी के क्रिएटर ड्रू गोडार्ड को marvel स्टूडियो स्पाइडरमैन 4 के लिए कंसीडर कर रहा है। बट हाँ, इस चीज को ना ही जॉन वॉट्स ने कंफर्म किया है और ना ही marvel स्टूडियोज ने, सो इसे एक रूमर की तरह लेना ही सही रहेगा। इसके बाद विल स्मिथ की तरफ से एक बहुत ही तगड़ी अनाउंसमेंट हुई है, यानी उनकी जो 2007 में ओरिजिनल ज़ॉम्बी वाली फिल्म आई थी उसका अभी सीक्वल आने वाला है। विल स्मिथ ने खुद ही ये कंफर्म किया है, जिसके बारे में बताते हुए उन्होंने ये भी कहा है कि हमें इस फिल्म में विल स्मिथ के साथ ही माइकल बी जॉर्डन भी नजर आएंगे। सच में I am legend ये फिल्म एक बहुत ही बढ़िया फिल्म थी जिसे मैं अभी भी देखना पसंद करता हूँ, और अगर इसका सेकंड पार्ट आने वाला है यानी कि I am legend 2 आएगा तो मजा ही आ जाएगा। इवन I am legend 2 इस फिल्म के रिलेटेड ये भी कहा जा रहा है कि I am legend में हम लोगों ने जो वर्ल्ड देखा था, जो जिस तरीके से हमें दिखाया गया था, उसी सेम फीलिंग के साथ उस वर्ल्ड को वैसे का वैसा रखा जाएगा, उसके साथ कोई भी छेड़खानी नहीं की जाएगी। एंड I think ये बहुत ही बढ़िया डिसीजन है क्योंकि वो वर्ल्ड सच में मुझे बहुत पसंद आया था। खैर पर्सनली तो मैं I am legend 2 के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। आप लोग इस फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हो मुझे कमेंट में जरूर बताना। इसके अलावा नेटफ्लिक्स की भी एक फिल्म आने वाली थी जिसमें हमें रॉबर्ट पैटिंसन और आरडीजे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर साथ में नजर आने वाले थे, जिसमें हमें एक सीरियल किलर की कहानी दिखाई जाती है जिसे रॉबर्ट पैटिंसन प्ले करने वाले थे, और ये एक कॉमेडी फिल्म होती और इस फिल्म का टाइटल होने वाला था average height average build. But इस फिल्म के डायरेक्टर एडम मकाई अपने दूसरे प्रोजेक्ट में बिजी है जहां पे वो अपना पूरा फोकस देना चाहते हैं, जिसकी वजह से एवरेज हाइट एवरेज बिल्ड ये फिल्म अभी होल्ड पे जा चुकी है। बट हाँ, dc के बैटमैन रॉबर्ट पैटिंसन और एमसीयू के आयरन मैन आरडीजे, इन दोनों को एक ही फिल्म में देखने में मजा तो जरूर आएगा। और हाँ, जैसा कि हम लोगों ने इससे पहले reacher सीजन 2 का जो ट्रेलर आया था उसके ऊपर भी बात की थी, सो हाँ, reacher सीजन 2 हमें जल्दी देखने को तो मिलने ही वाला है, लेकिन ये सीजन अभी तक रिलीज भी नहीं हुआ और इसके सीजन 3 की भी कंफर्मेशन हो चुकी है। जी हाँ, कहा जा रहा है कि reacher सीजन 3 अभी अर्ली प्रोडक्शन में है। मतलब इन लोगों का अपने प्रोजेक्ट को लेके कॉन्फिडेंस देख रहे हो, ऐसा ही कॉन्फिडेंस चाहिए क्योंकि इनको पता है कि फैंस को इसका सीजन 1 कितना पसंद आया था और इनको पता है कि सीजन 2 के बाद फैंस reacher सीजन 3 भी देखना चाहेंगे। सच में मैं मजाक नहीं कर रहा, अगर आप लोगों ने reacher सीजन 1 नहीं देखा है तो देख लेना, बहुत ही बैड एस सीरीज है और वो कैरेक्टर भी बहुत बैड एस है, जिसका अभी सीजन 2 भी आएगा और सीजन 3 की भी कंफर्मेशन हो चुकी है। इसके बाद अभी पिछले महीने ही यानी 16 नवंबर को एक स्लैशर हॉरर फिल्म रिलीज हुई है, जिस फिल्म से किसी ने भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो फिल्म एक्चुअली में अच्छी होगी। बट हाँ, वो फिल्म अनएक्सपेक्टेडली अच्छी निकल के आई है। एक्चुअली मैंने भी उस फिल्म को नहीं देखा है, बस मैंने सुना है कि वो फिल्म अनएक्सपेक्टेडली एक अच्छी फिल्म है। जिस फिल्म की मैं बात कर रहा हूँ उस फिल्म का नाम है thanksgiving, जिसे मैं अभी जाके देखूंगा। बट हाँ, मैं इसके बारे में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस फिल्म के जो डायरेक्टर है एली रोथ, उन्होंने अभी हाल ही में अपने इंस्टाग्राम पे thanksgiving 2 की भी कंफर्मेशन कर दी है। अब आप लोग सोच ही सकते हो कि thanksgiving का फर्स्ट पार्ट लोगों को कितना पसंद आया होगा कि इसकी सेकंड पार्ट की भी कंफर्मेशन इतनी जल्दी हो गई है। बट एक चीज मैं ये क्लियर कर दूं कि मैंने भी अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा, और अगर आप लोग इस फिल्म को देखने वाले हो और अगर गलती से भी ये फिल्म अच्छी नहीं निकली तो मेरे पे मत चढ़ जाना, क्योंकि ये कोई उस फिल्म का रिव्यू नहीं है, बस मैंने लोगों से सुना है इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ, ताकि अगर सच में एक अच्छी हॉरर फिल्म है तो आप लोगों से मिस ना हो जाए। वेल, thanksgiving 2 2025 में आएगी क्योंकि एली रोथ ने कहा है कि वो एक साल स्क्रिप्ट के ऊपर देना चाहते हैं ताकि वो एक अच्छी फिल्म बना सके और ऑडियंस को इसके फर्स्ट पार्ट से भी ज्यादा मजा दे सके। सो अभी आते हैं dc के ऊपर। तो dc की जो अपकमिंग फिल्म आने वाली है supergirl woman of tomorrow, इस फिल्म की स्क्रिप्ट को लेके जेम्स गन बहुत ही ज्यादा खुश है। जी हाँ, हाल ही में जेम्स गन ने सुपरगर्ल वुमन ऑफ टुमारो इस फिल्म की राइटर एना नोगुएरा की तारीफ करते हुए ये कहा कि उन्होंने जैसा सोचा था supergirl woman of tomorrow इस फिल्म की स्क्रिप्ट उससे भी बहुत ज्यादा तगड़ी तरीके से लिखी गई है। और एना नोगुएरा की तरफ से सुपरगर्ल की स्क्रिप्ट में जो यूनिक टेक लिया गया उसके लिए जेम्स गन बहुत एक्साइटेड भी है। इसके अलावा dc की तरफ से एक और न्यूज आई है, जैसा कि मैंने इससे पहले भी कहा था कि क्रीचर कमांडोज की जो सीरीज आने वाली है उसे एनिमेटेड सीरीज की तरह बनाया जाने वाला है। तो उसी सीरीज में डेविड हार्बर को फ्रैंकेनस्टाइन के कैरेक्टर के लिए कास्ट किया गया है और ये भी कहा जा रहा है कि फ्रैंकेनस्टाइन के कैरेक्टर को जब लाइव एक्शन में दिखाया जाएगा तो उसे भी डेविड हार्बर ही प्ले करेंगे। डेविड हार्बर ने खुद ही इस चीज को कंफर्म करते हुए कहा कि उनके फ्रैंकेनस्टाइन के कैरेक्टर की एक डेप्थ होगी और वो एक कॉम्प्लेक्स और स्ट्रेंज कैरेक्टर होगा। सो हाँ, एनिमेटेड सीरीज से लेके लाइव एक्शन तक ये लोग अपने कैरेक्टर्स को कैसे स्विच करने वाले हैं इसे देखना इंटरेस्टिंग तो रहेगा ही। सो अभी आते हैं इंडियन फिल्म्स के सेक्शन पे। तो animal ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे कितनी तबाही मचा रही है ये तो हम सबको पता है। तो इसी फिल्म के ऊपर बात करते हुए बॉबी देओल ने कहा कि उनका कैरेक्टर फैंस को इतना पसंद आ रहा है कि वो चाहते हैं कि इस कैरेक्टर के ऊपर कोई स्पिन ऑफ सीरीज या फिर मूवी बने। यानी वो कैरेक्टर जब जिंदा था तो उसने क्या क्या कांड किए, वो कैरेक्टर कितना बैड था, इसके ऊपर अगर कोई मूवी या फिर सीरीज बनाई जाती है तो सच में मजा ही आ जाएगा। क्योंकि नो डाउट animal इस फिल्म के रिव्यू वाले वीडियो में भी मैंने बोला था कि इस फिल्म में मैं बॉबी देओल के कैरेक्टर को बैड एस हरकतें करते हुए देखना चाहता था, लेकिन फिल्म में उनका स्क्रीन टाइम ही कम था जिसकी वजह से उतना मजा नहीं आया। बट हाँ, अगर इस कैरेक्टर के ऊपर कोई स्पिन ऑफ सीरीज या फिर मूवी बनती है तो मैं तो उसे देखने के लिए सच में इंटरेस्टेड हूँ। इसके बाद जिस फिल्म का हम लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं यानी कि pushpa 2, तो इस फिल्म की शूटिंग अभी रुक चुकी है क्योंकि कहा जा रहा है कि शूटिंग के दौरान alluarjun को कोई चोट लगी है। अब I don't know कि वो चोट मेजर है या फिर नॉर्मल है, बट I hope कि alluarjun जल्दी ठीक हो जाए और pushpa 2 की शूटिंग जल्दी ही स्टार्ट हो जाए। इसके बाद अपने रॉकी भैया यानी कि रॉकिंग स्टार यश की अपकमिंग एक फिल्म आने वाली है जिसके रिलेटेड उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट डाला है एक क्वेश्चन मार्क के साथ, जहां पे उस फिल्म का टाइटल क्या है उसी के रिलेटेड वो क्वेश्चन मार्क है। और उसी पोस्ट में यह भी कंफर्म किया गया है कि इस फिल्म का टाइटल अनाउंसमेंट 8 दिसंबर को सुबह के नौ बज के पचपन मिनट को किया जाएगा, सो रेडी रहना। तो हाँ, आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वैसे तो बहुत सारी और भी न्यूज है, बट सारी अपडेट्स और न्यूज को एक ही वीडियो में तो कवर नहीं कर सकते, राइट? तो डेवा टॉक्स का जो अगला एपिसोड आएगा उसमें भी मैं कवर करूंगा, सो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। साथ ही अगर आप लोगों को इस वीडियो में से थोड़ा सा भी कुछ पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना। इसके अलावा डंकी का जो ट्रेलर आया है उसका भी मैंने रिव्यू किया है और रिएक्शन भी किया है, मेरे Second Channel पर रिएक्शन मिल जाएगा। तो अगर ये दोनों वीडियोस आप लोगों ने अब तक नहीं देखे हैं तो स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे, टैप करो और देख लो। सो मिलता हूँ ऐसे ही किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.